हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगा कि जो गास काटने की मशीन है उसे अगर आप लेते हो तो उससे क्या आपको बेनिफिट हो सकता है सबसे पहले मैं आपको मशीन दिखाता हूँ आप यह देख सकते हो तो इसमें बेसिकली दो टाइपस की मशीन आती है एक यह वाली है आप देख सकते हो यह आप इसली केरी कर सकते हो पीठ में और इसका इंजन यहाँ पीछे लगा है और साइड से जो यह रोड सी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर इसका सिस्टम में स्टाट वगरा यहाँ से होती है तो इसी टू हैंकरी है यह वाली मशीन शिए कि सो होती है इस इंजन साहर उसे हता हैं लगा हुआ तो वह वाली मशीन थोड़ी कम प्राइज में आपको मिल जाएग अनいやशन कर्क दाएवगा इसका जो प्राइज यह पीत वाली मशीन है 20-25,000 के बीच में आपको यह मिल जाएगी, और यह साइड वाली मशीन होती है, वो आपको मिल जाएगी 10-15,000 के बीच में, और जो साइड वाली मशीन है वो मुझे एक डिसमटेज उस की यह लगी, कि जो उसका इंजन और कंट्रोलिंग का सिस्टेम है मुझे काफी अच्छा वो नहीं लगा अगर आप कभी स्लिप उगेरा हो जाते हो तो आपको उसके दुश परिनाम जहलने पड़ सकते है अगर इस मशीन की बात करें तो साइड वाली मशीन से कहीं बढ़िया यह वाली मशीन है इजी टू कैरी है इजी टू हैंडल है इसे कोई भी चला सकता है तो आगे मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से ये मशीन ऑपरेट होती है और किस तरह से ये मशीन चलती है अब मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से ये मशीन स्टार्ट होती है और चला के बताऊंगा आपको सबसे पहले आपने इस तरह से करना है यह स्टॉप हो गया और यह स्टार्ट हो गया इतने ही होता है फिर इसके बाद मिशीन में लगा है यहां पर फिर यह मिशीन स्टार्ट हो जाएगी यह देखिए मिशीन स्टार्ट हो चुगी है और फिर उसके बाद यह एकसीलेटर याद से थोड़ा करना होता है यह देखिया आपको आपको यह देखा कि किस तरह से मशीन चलती है easy to handle है easy to carry है कोई भी मिशीन को चला सकता है अब बात करते है कि इसका जो फाइदा मुझे हुआ वो क्या हुआ तो जो सबसे पहला फाइदा है वो यह है कि एक तो आपका time बचेगा और दूसरा यह है कि आपकी जो labor cost है वो कहीं न कहीं बहुती कम हो जाएगी अब example के तोर पे मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि जब हमारा save का season खतम होता है तो उसके बाद जो बगीचों में काम होता है वो यह होता है कि जो घास होता है वो पूरा काटना पड़ता है जिसके लिए हम hire करते है labor को तो उन्हें हम charges देते हैं काफी जादा महंगी वो हमें labor पड़ती है पर अगर बात करे machine की तो अगर आप machine से वो घास काटते हो तो काफी सस्ते में आपको वो पड़ जाता है अब जैसे बात करते है अगर आपने पांच labor वाले लगाये है तो एक दिन में वो अगर घास काटते है एक टोली हम वो जो घास की इकट अगर के रखते हैं उसे टोली बोलते है वहीं जो एक बंदा अगर machine से काटेगा पूरे दिन भर वो एक टोली बड़े अराम से इस machine की मदद से काट सकता है तो कहां पांच बंदे एक टोली एक दिन में काट रहे है और कहां एक बंदा एक दिन में एक टोली काट रहा है machine की help से तो आप देख सकते हो कि कितना टाइम बचेगा और कितनी आपके जो लेवर चार्जी है वो बचेगे तो काफी फायदे है इसके और अगर आप चाहे तो इसे ऐजा मल्चिंग के लिए भी यूज कर सकते हो जो गास होता है तो अलियों में लगा हुआ और बगीचों में आजकल माई और जून के टाइम में उसे आप काट सकते हो और जो काटा हुआ गास होगा वो आप ऐसकुद मुल्च मीटीरियल यूज कर सकते हो तो उससे जो आपके बिगीचे का घास है वो भी पूरी तरह से यूटिलाइज हो जाएगा और पेड़ के लिए भी काफी अच्छा रहता है घास और अगर मल्ची के तौर में आप उसे यूज कर रहे हो अब बात करते हैं इसकी disadvantage कि मुझे क्या इसमें खामिया लगी एक तो अगर आप ये पीठ वाली मशीन लेते हो तो थोड़ी जब तक आपका इसमें हाथ नहीं बेठा तो आपको भारी लगीगी बाजू में आपके pain हो सकता है स्टार्टिंग में थोड़ी भारी है ये मशीन और जो side वाली मशीन होती है उसमें ये एक disadvantage है कि जो ये वाली side होती है right hand side तो इसमें काफी pain हो जाता है क्योंकि सारा जो weight है मशीन का वो इस side ही रहता है तो काफी pain करती है तो काफी वो भारी आप एक तरह से ले सकते हो और तो ये पीठ वाली है ये थोड़ी फिर आप उतनी भारी नहीं है जितनी वो side वाली होती है पीठ वाली easy to carry करने के लिए है तो आप ले सकते हो अगर आपने इन दोनों मशीनों मैंसे कोई एक लेनी है तो काफी बढ़िया है जिसमें आपका हाथ अच्छे से बढ़ता है त वशेर के दितने वाथ